doordarshanuttarpradesh में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संतोष चौधरी। योगी 2.0 के एक साल पूरे हो चुके हैं। ये इन एक साल कैसे बेमिसाल रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने अलग-अलग सेक्टर में संभावनाएं तलाशी हैं। चाहे हम पर्यटन क्षेत्र की बात करें, परिवहन की बात करें, शिक्षा की बात करें, क्योंकि जब 33 लाख करोड़ का निवेश होता है जब ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में, तो जो उम्मीदें हैं वो बढ़ जाती हैं। और उत्तर प्रदेश के जब हम 75 जिलों की बात करते हैं तो ये जब 33 लाख करोड़ का निवेश अलग-अलग जिलों में पहुंचेगा तो जो उत्तर प्रदेश की तस्वीर उभर कर सामने आएगी वो काफी दिलचस्प होगी। और इस एक साल में संभावनाओं को लेकर हम बात करेंगे, उपलब्धियों को लेकर बात करेंगे, इसके साथ-साथ क्या चुनौतियां रही हैं, उन चुनौतियों से उत्तर प्रदेश सरकार कैसे निपटी है और आगे बढ़ी। क्योंकि जब हम चुनौतियों की बात करते हैं तो हम लगातार देख रहे हैं कि अपराध पर, खासतौर से संगठित अपराध पर अंकुश लगाने के प्रयास किए जा रहे हैं, यानी कि अपराध पर नकेल कसी कसी जा रही है। और आज इस एक साल पर बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान, उनका हम परिचय करा दें। हमारे साथ Dayashankar Singh जी हैं, परिवहन मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार से जुड़े हुए हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत। और दूसरी खास मेहमान हैं Gulabo Devi जी हैं, माध्यमिक शिक्षा मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार से जुड़ी हैं। मैम आपका भी बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
Dayashankar जी, मैं आपसे शुरुआत करना चाहूंगा क्योंकि हम एक साल की हम बात कर रहे हैं, ऐसे में परिवहन में कितना बड़ा बदलाव देखते हैं, क्योंकि जो इंटर स्टेट कनेक्टिविटी में बसों के योग, योगदान की बात करें, परिवहन विभाग के योगदान की बात करें, काफी बड़ी भूमिका होती है।
ये सही है कि उत्तर प्रदेश की जनता के लिए सबसे ज़्यादा लोग परिवहन निगम को पसंद करते हैं। उसके माध्यम से प्रतिदिन 20 लाख 21 लाख लोग यात्रा करते हैं।
जी।
हमने अभी पिछले दिनों में 2300 बसें नई खरीदी, क्योंकि कोरोना काल में कोई बसें नहीं खरीदी गई थी दो वर्षों के अंदर, तो मैं अपने फ्लीट में दो तेईस सौ नई बसें मैं लाया हूँ।
हम्म।
हमारे जो डिपोज हैं उसको भी हम जो है अब नए क्लेबर में ला रहे हैं।
जी। ठीक है।
और 10 डिपो हमारे ऐसे हैं जो अभी राष्ट्रीय स्तर के उस पर बनाए जा रहे हैं और जिसमें केवल पाँच डिपो को अभी हुआ है जिसमें एक हज़ार करोड़ रुपया लग रहा है, और पांच डिपो हमारे और भी एनएचआई से हम लोग जुड़ करके उसको जो हमारे जो पर्यटन स्थल के जो डिपोज हैं उसको बना रहे हैं।
बनाए जा रहे हैं। जी।
तो अभी हम तेईस नई डिपो को जो है हम हवाई अड्डा की तरह बनाने का हमने काम शुरू किया है। और लगातार मैं जो है उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में जो हमारे जिला मुख्यालय के जो डिपो हैं उसको हम एयरपोर्ट की तरह बनाने जा रहे हैं।
जी। बिल्कुल। अगर हम शिक्षा की बात करें तो मैम, माध्यमिक शिक्षा का एक बड़ा योगदान है शिक्षा के क्षेत्र में। ऐसे में अगर हम नकल की बात करें तो ये 30 साल बाद पहली बार जो परीक्षाएँ आयोजित हुई हैं नकल मुक्त हुई हैं। क्या आपको लगता है एक बड़ी उपलब्धि है? चुनौती भी थी पर उपलब्धि भी है ये?
इसका सबसे बड़ा श्रेय माननीय मुख्यमंत्री जी को चाहे जाता है।
हम्म।
उनकी इच्छा शुरू से ही यही रही है जब से हमारी सरकार बनी है, विगत सरकार में भी और इस सरकार में भी, कि नक, नकल विहीन परीक्षा होनी चाहिए, पारदर्शिता पूर्ण होनी चाहिए, निष्पक्षता से होनी चाहिए और सबसे बड़ी बात यह है कि तनाव मुक्त होनी चाहिए।
जी। हम्म। तनाव मुक्त होने चाहिए।
और वही हुआ। पिछली बार भी सारी परीक्षाएँ हमारी नकल विहीन हुई।
जी।
एक जगह ज़रूर बलिया में थोड़ा सा केवल उसका एक पार्ट खुला था, वो भी हमने उसी समय बंद करा के अगले दिन ये परीक्षा करा दी, तो कोई ऐसी हलचल नहीं हुई। इस बार तो खुली चुनौती थी कि अगर कोई भी जरा सा भी इसमें हलचल करने की कोशिश करेगा तो सीधे उसको रासुका भेजा जाएगा।
जी। हम्म।
और इस मामले में जो हमारे नकल विहीन परीक्षा हुई है, सबसे बड़ा हाथ हमारे मीडिया का रहा है।
जी।
मीडिया का मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगी, उन्होंने बहुत बड़ा सहयोग दिया। हमने कहा था जहाँ कहीं पर भी थोड़ा सा भी आपको ये लगे कि कहीं कोई गलत होने जा रहा है, हमें सूचना दीजिए, हम सजग हो जाएंगे और तुरंत उस चीज़ पर हम प्रतिबंध लगाएंगे।
हम्म।
तो मीडिया वालों ने हमारा बहुत बड़ा सहयोग किया, उसमें इन, उनका भी बहुत बड़ा श्रेय है।
क्या जिस क्या आपको लगता है कि कानून का जो डर रहा है उसकी वजह से भी नकल विहीन परीक्षा इस बार संचालित हो पाई है?
एक और कानून का डर तो रहा ही, कानून का तो महत्वपूर्ण भूमिका रही, लेकिन दूसरी ओर जो हमारे अधिकारी थे, जो प्रशासनिक अधिकारी थे, जो हमारे प्रिंसिपल थे, जो हमारे अध्यापक थे, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, इन सबकी भी महत्वपूर्ण भूमिका रही।
हम्म। हम्म।
और हमने स्वयं लखनऊ में जो हमारा केंद्र केंद्र मूल्यांकन का केंद्र था, वहाँ बैठ के हमने खुद ही पूरे प्रदेश का जायजा लिया और देखा कि मंडल के किस ज़िले में, किस विद्यालय में किस प्रकार की परीक्षा चल रही है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
सब जगह सीसी कैमरे थे, वॉइस रिकॉर्डर था, स्ट्रिक्ट रूम था, सारी व्यवस्थाएं हमारी बहुत अच्छी थी जो हमारे प्रशासन ने की, हमारे शिक्षा विभाग ने की।
जी। बिल्कुल, परीक्षा मूल्यांकन का आपने जिक्र किया, इस पर हम ज़रूर आपके पास आएंगे क्योंकि तीन करोड़ उत्तर पुस्तिकाएं हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश एक बड़ी आबादी वाला राज्य भी है और तीन करोड़ उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करना यह भी अपने आप में एक बड़ी चुनौती है। लेकिन Dayashankar जी, जब हम परिवहन की बात करते हैं, जैसे हमने देखा कि G I S global investor summit में तैंतीस लाख करोड़ का निवेश हुआ। हम सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश पर्यटन हब के रूप में उभर कर सामने आ रहा है, खासतौर से धार्मिक पर्यटन की बात करें, मथुरा, वाराणसी, अयोध्या, प्रयागराज। ऐसे में क्या आपको लगता है परिवहन विभाग की भूमिका और अधिक बढ़ बढ़ गई है?
निश्चित तौर पर क्योंकि लोगों को आवागमन का साधन जब बेहतर होगा तो पर्यटन का भी माने उसमें और बढ़ावा मिलेगा और लोग चाहते हैं कि हमको सुविधा मिले और किफ़ायत यात्रा हो तो हम लोगों ने इसके लिए विशेष इंतज़ाम किए हैं और हम लोग कई प्रकार की नई सेवाएँ भी अब हम लोग दे रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
हम लोग अभी एक राजधानी सेवा हम लोगों ने प्रारंभ किया। पर्यटन के हम लोग बारह सर्किट में उसको बांधे हैं।
चलाएँगे। हम्म।
उसमें जो परिवहन विभाग से और पर्यटन विभाग का मिल करके जो हमारे बारह ऐसे सर्किट हैं जहाँ पर पर्यटन का सबसे ज़्यादा स्कोप है, वहाँ के लिए हम लोग अलग से मैंने मैं बसों की व्यवस्था कर रहे हैं या जो हमारे बाहर से जो पर्यटक आ रहे हैं उनके गाड़ियों के लिए हम लोग टैक्सेज में भी बहुत सारे छूट दे रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
क्योंकि कोई व्यक्ति जब यहाँ पर आएगा और अभी आप केवल काशी का ही उदाहरण लीजिए कि काशी में पहले बरस भर में जो है लोग एक करोड़ आते थे, अब एक महीने में एक करोड़ से ज़्यादा लोग आ रहे हैं, तो पर्यटक की संख्या कई गुना बढ़ी है।
जी। हम्म। एक एक करोड़ ज़्यादा जी।
अयोध्या में भी माने आप समझिए कि पहले के पर्यटक के हिसाब से 200 गुना की बढ़ोतरी हुई है।
हम्म।
तो उसके हिसाब से अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो इससे पर्यटक स्थल है, काशी है, अयोध्या है, मथुरा है, चित्रकूट है, उसके लिए अलग से माने क्योंकि जो इतने लोग आएंगे तो गाड़ियां आएंगी, तो उनके लिए पार्किंग की व्यवस्था हो, शहर से बाहर पार्किंग हो, नहीं तो एक जाम की भी एक समस्या आएगी।
हम्म। ठीक है जी। बिल्कुल। हम्म।
तो उसको हम लोग पहले से ही चिन्हित करके अपने बाहर ही मैं जो लाखों पर्यटक आएंगे उनकी गाड़ियां कहाँ पार्किंग होगी, वहाँ से मंदिर तक जाने के लिए क्या व्यवस्था रहेगी, इस तरह की हम लोग कर रहे हैं।
हम्म।
हम लोग चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक जो हमारी जो गाड़ियाँ हैं, हाँ, तो वो हम शहर के अंदर करें, जो बाहर से गाड़ियाँ हैं वो बाहर ही उसके लिए पार्किंग की व्यवस्था कर दें, वहाँ रुकें, क्योंकि एक पोल्यूशन के भी फ्री पोल्यूशन भी हो, इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ माने जीरो जीरो पोल्यूशन पर काम कर रही हैं, तो इस तरह की व्यवस्था भी हम लोग पर्यटन स्थल के लिए कर रहे हैं।
इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हाँ। हम्म। हम्म, बिल्कुल। जी। क्या अगर हम पर्यटन को बढ़ावा देने की बात करें या परिवहन विभाग को और आगे बढ़ाने की बात करें, क्या कुछ पैकेज की भी शुरुआत की परिवहन विभाग कुछ ऐसे पैकेज, टूर पैकेज भी लॉन्च करने का प्रयास कर रहा है या फिर आगे आने वाले दिनों में करेगा, जैसे आईआरसीटीसी वगैरह करती हैं?
हाँ, हम लोग अभी पर्यटन विभाग से मिल करके उनके पास जो है गेस्ट हाउसेज हैं पर्यटन विभाग के पास, इस तरह से और कुछ प्राइवेट पार्टनर को मिला करके कि हम लोग जो बसों से ये व्यवस्था बना रहे हैं कि हम लोग जैसे
जी। पीपीपी मॉडल। हम्म।
बारह सर्किट बना रहे हैं, तो कोई किसी को जिस सर्किट में दर्शन के लिए जाना हो तो उसको हम बस में ले चलेंगे, उसको वहाँ ठहराएंगे भी और उसकी पूरी एक पैकेज हो, पूरी एक पैकेज होगी और मैंने उसको बहुत ही किफ़ायत में, मैंने जो ऐसे कोई जाएगा तो जैसे मान लीजिए जहाँ उसको एक हज़ार रुपया खर्च होता है तो उसके माध्यम से जाएगा तो ढाई सौ तीन सौ रुपया में।
जी। जाना हो, हाँ। जी। रहना खाना एकोमोडेशन पूरा। हम्म। जी। जी। क्या ये एक बड़ी उपलब्धि रही है इस बार की नकल विहीन परीक्षा। जब हम मूल्यांकन की बात की जा रही है कि जो उत्तर पुस्तिकाएं हैं उनका मूल्यांकन सही से अलग-अलग स्कूलों कॉलेजों में जो हो रहा है, लगभग तीन करोड़ से अधिक उत्तर पुस्तिकाएं हैं, उसको लेकर क्या कुछ तैयारियां की गई हैं, क्या कुछ लोग अध्यापकों की क्या कुछ सूची बनाई गई है, किस तरीके से तैयारी की गई?
मूल्यांकन को लेकर हमारी पूर्ववत तैयारियां हैं, जैसे पिछली बार की गई, आपने देखा किसी प्रकार की कोई असुविधा नहीं हुई।
हम्म।
इस बार भी वैसी ही सारी सुविधाएं हमारी दी गई हैं। और अभी मैं बनारस गई थी, मैंने स्वयं कई विद्यालयों का निरीक्षण किया, सारा हमारा कार्य व्यवस्थित रूप से चल रहा है और अच्छा ही चलेगा।
जी। अच्छा ही चलेगा। अगर हम जब शिक्षा की बात कर रहे होते हैं और ख़ास तौर से माध्यमिक शिक्षा की बात करें, ड्रॉप आउट एक बड़ी समस्या, यानी कि बहुत सी बालिकाएं, बहुत सी बेटियां जो हैं बीच में स्कूल छोड़ देती हैं। क्या आपको लगता है उनको भी पुनः सिरे से जोड़ने की जरूरत है, उनके माता-पिता को जागरूक करने की जरूरत है?
जी, हमने बहुत सारे पोर्टल बनाए हैं, जिसमें एक पोर्टल है पहुंच।
बहुत।
उसके आधार पर जितने आसेवित बस्तियां हैं उससे ये पता लग जाएगा पहुंच पोर्टल से कि आसेवित बस्तियों में कहाँ विद्यालय है और कहाँ होना चाहिए और जो विद्यालय है वो कितनी दूरी पर है।
हम्म, हम्म, जी।
जब हम इस तरीके से विद्यालयों का निर्माण करेंगे तो कोई भी बच्ची हमारी जिसने विद्यालय छोड़ दिया है वो शिक्षा से वंचित नहीं रहेगी।
हम्म, दयाशंकर जी, जब हम बड़े तस्वीर, उत्तर प्रदेश की बड़ी तस्वीर की बात करते हैं और ख़ासतौर से जब हम बात करते हैं कि सरकार का लक्ष्य है वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की तरफ अपने आप को ले जाना, उसमें परिवहन विभाग की एक बड़ी भूमिका होती है, क्योंकि आने वाले दिनों में जब निवेश अलग-अलग जिलों में पहुंचेगा, फैक्ट्रियां लगेंगी, कंपनियां लगेंगी, श्रमिक आवागमन करेंगे, तो ऐसे में परिवहन विभाग अपने आप को किस तरीके से आगे देखता है?
देखिए, परिवहन विभाग अब नए टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहा है हर उस चीज़ में। जैसे हमारे यहाँ एक डीएल की एक बहुत बड़ी समस्या होती थी लोगों को बनाने के लिए, तो हमने अभी ऑनलाइन जो डीएल हमारा है, जो learning licence, learning licence को हमने शत प्रतिशत ऑनलाइन कर दिया है, माने हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन हो रहा है।
जी। Learning licence, हम्म,
आधार कार्ड से जुड़ करके अपने उससे आज एग्ज़ाम भी कर सकते हैं, हम एग्ज़ाम भी करा रहे हैं और हमारे पोर्टल पर जा कर के डिजिटल सिग्नेचर के माध्यम से वो जो है लर्निंग लाइसेंस को प्राप्त कर ले रहे हैं, अपना हमारा फीस जमा करते हैं।
हम्म, जी। ठीक है।
परमानेंट लाइसेंस बनाने के लिए भी हम पूरे उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में हम ऑटोमेटिक ड्राइविंग इंस्टीट्यूट बना रहे हैं।
हम्म, जी।
वो ऑटोमेटिक होगा, वो स, वो उसके टोटल जो है टेक्नोलॉजी पर रहेगा कि तकनीक पर रहेगा कि आठ प्रकार की उसमें टेस्टिंग होगी।
तकनीक पे पूरा जी। हम्म। ठीक है।
उसमें सेंसर के माध्यम से आप गाड़ी चलाएंगे, कहीं आठ लिखा रहेगा, कहीं पहाड़ बना रहेगा, कहीं बैक करना है, तो पूरा उसको जो है पूरा सेंसर है और उस सेंसर जो है ऑब्जर्व करेगा और लास्ट में जब आप निकलेंगे तो कंप्यूटर बता देगा कि आप फेल हैं या पास हैं।
हम्म। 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 ऑब्जर्व करेगा। हम्म। के पास है हाँ।
तो कोई व्यक्ति किसी को पास नहीं कर सकता और किसी को फेल नहीं कर सकता।
हम्म।
एक बहुत बड़ा आरोप लगता था हम लोग के यहाँ के, हम जाते हैं लाइसेंस बनाने के लिए तो हमको लोग फेल कर देते हैं या या कोई इसके लिए जो कि नहीं है उसको पास कर देते हैं।
पारदर्शिता रहेगी।
हाँ, तो अब हम उसको पूरे जो है टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके, क्योंकि हमने उसमें लर्निंग में तो कर दिया है, लेकिन अब परमानेंट लाइसेंस के लिए भी हम जो है कर देंगे और सोलह जगहों पर तो मैंने मैंने बना लिया है और बाकी भी सभी जनपदों के लिए हम जो है इसको बनाने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। तकनीक की हम लोग बात कर रहे हैं तो जी जीपीएस जैसे सिस्टम क्या सुरक्षा तंत्र अच्छा।
हाँ, उस हाँ उस उसको पीपीपी मॉडल पर ले जा रहे हैं। अभी सोलह जगह मैंने खुद बनाया है और बाकी जगह पीपीपी मॉडल पर जा रहे हैं।
ठीक है।
हम जो है अपने जो हमारा फिटनेस सेंटर है उसको भी हम पीपीपी मॉडल पर ले जा रहे हैं और पब्लिक को इसमें जोड़ करके जो है हम इसको कर रहे हैं कि पब्लिक को जो है अब केवल हमारे दफ्तर नहीं आना पड़ेगा, वहीं जहाँ पर वो मैंने कहीं एक जगह एक बनाएंगे, दो बनाएंगे, मैंने जहाँ जितनी हमको आवश्यकता होगी फिर लोगों को इसकी सहूलियत मिलेगा।
हाँ। हम्म। जी। हम्म।
हम स्क्रैप पॉलिसी ला रहे हैं कि अब हमारी जो पुरानी गाड़ियाँ हैं और उसको पहले कोई भी स्क्रैप को वो करता था, कई चोरी की बातें होती थी, लोग गाड़ी चोरी करके उसको कटवा देते थे।
जी। हम्म। हम्म।
तो अब जो है जो लाइसेंस होल्डर होंगे वही स्क्रैप कर सकते हैं।
हम्म।
उसकी उसकी पूरी जो है स्क्रैप पॉलिसी जो आ गई है, सोलह जगह हम सोलह अभी लाइसेंस भी दे चुके हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म हम्म।
तो अब कोई भी उस लाइसेंस जो, जो लाइसेंस होल्डर होंगे वो स्क्रैप गाड़ी होगी और उससे हमारा पोल्यूशन भी कंट्रोल होगा।
हम्म।
जो हमारी पुरानी गाड़ी है वो जितनी सौ प्रतिशत पोल्यूशन दे रही है तो नई गाड़ी उसके हिसाब से मैंने दस परसेंट देगा।
हम्म। हम्म।
तो अब पोल्यूशन भी हमारा फ्री होगा और एक नई गाड़ी आएगी तो लोगों को आवे आवागमन में भी उसको लाभ मिलेगा।
आवागमन में सुविधा होगी ठीक है।
तो जितने इस निष्प्रयोज्य गाड़ियां हैं, चाहे वो सरकारी हो या गैर सरकारी हो, उसको हम लोग स्क्रैप कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
स्क्रैप करने पर भाई रजिस्ट्रेशन में हम छूट दे रहे हैं, हम उनके टैक्स में छूट दे रहे हैं और पंद्रह परसेंट सब्सिडी भी दे रहे हैं कि आप नई गाड़ी खरीदिए प्रोत्साहन राशि के लिए।
हम्म। हम्म। सब्सिडी भी दे रहे हैं। ये प्रोत्साहन राशि बिल्कुल। हम आपसे जी।
हाँ, और इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर भी शत प्रतिशत हम लोग रजिस्ट्रेशन और टैक्स पर हम लोग छूट दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। अभी सुरक्षा पर हम आपसे ज़रूर बात करेंगे क्योंकि जीपीएस सिस्टम क्या जब हम इसको और आगे को देखते हैं तो कितना सुरक्षित रहेगा। लेकिन मैम आपसे मैं समझना चाहता हूँ कि जब हम तकनीक पे लगातार चर्चा कर रहे हैं, डिजिटलाइजेशन पे लगातार चर्चा कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि डिजिटल लाइब्रेरी इसको लेकर भी आगे और बढ़ने की ज़रूरत है? सेंट्रल जब बजट पेश हुआ उसमें भी कहा गया, उत्तर प्रदेश के जब बजट पेश हुआ उसमें भी कहा गया, क्योंकि कोविड जैसा जो दौर हम लोगों ने देखा है उसमें तकनीक ही सबसे ज़्यादा कारगर रही है, मोबाइल ही सबसे ज़्यादा मददगार रहा है। ऐसे में शिक्षा के क्षेत्र में डिजिटलाइजेशन को और बढ़ावा देने की ज़रूरत है।
शिक्षा के क्षेत्र में इसके लिए हम सबसे ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं और आगे भी इसमें बहुत बड़ी प्रगति होगी, क्योंकि आजकल ज़माना ही इसी का है और इसी के आधार पर हम काम कर रहे हैं।
हम्म। जी।
भारत जो नई शिक्षा नीति है उसमें भी इसके लिए जो है महत्व दिया गया है और इसी के आधार पर हम काम करेंगे। अब जो नया सा, जो वर्ष है हमारा, उसमें इतनी बड़ी प्रगति हुई है कि इकतालीस तो नए इंटर कॉलेज हमारे बने हैं और 215 नए राजकीय इंटर कॉलेज और हाई स्कूल बने हैं।
जी। हम्म। हम्म। बने। हम्म।
सतहत्तर बालिका छात्रावास के भवनों का निर्माण पूर्ण हो गया है।
निर्माण। हम्म।
साठ नए राजकीय इंटर कॉलेजों की स्वीकृति हो गई है। 280 नए राजकीय इंटर कॉलेज और हाई स्कूलों का संचालन हो रहा है।
हम्म।
पैंसठ बालिका छात्रावासों का संचालन हो रहा है और गोरखपुर में एक नवीन सैनिक स्कूल का निर्माण चल रहा है।
निर्माण हो रहा है। हम्म।
इसी प्रकार से जो सबसे महत्वपूर्ण हमारा जो पोर्टल है उसमें है एक अलंकार योजना।
हम्म।
अलंकार योजना में अब तक जितने भी राजकीय विद्यालय थे उनकी स्थिति जीर्ण क्षीण स्थिति में थी, सारी स्थिति जो है बढ़िया हो जाएगी।
जी। कायाकल्प, हाँ।
जी, बाउंड्री वाल बनाया जाएगा, वहाँ पर फर्श लगेगा, बच्चों के कमरों सही होंगे, उनके शौचालय की व्यवस्था होगी, पीने का पानी होगा, साइकिल स्टैंड होगा, सारी व्यवस्थाएँ बच्चों की की जाएंगी, जिसमें हमें काफ़ी बड़ा बजट मिला है, भारत सरकार से भी मिला है, यहाँ से भी मिला है, जो सारी व्यवस्थाएं हमारी बढ़िया हो जाएंगी।
हम्म। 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 बिल्कुल। जी। एक चीज़ और मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि जब हम डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, तकनीक की बात करते हैं, डिजिटल लाइब्रेरी की बात करते हैं, तो क्या आपको लगता है जो टीचर्स हैं उनको भी ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, उनको भी टेक्निकल फ्रेंडली बनाने की ज़रूरत है?
जी। हाँ बिल्कुल, जी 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 जी।
जी
और वैसे ही शिक्षकों की नियुक्ति करेंगे ट्रेनिंग देने के बाद।
बिल्कुल, शिक्षा में एक बड़ा बदलाव, बड़ा बदलाव होगा।
ये बहुत बड़ा बदलाव आएगा। जी जी।
दयाशंकर जी, जब हम स्क्रैप पॉलिसी की हम बात कर रहे हैं, जो लोग अगर वो अपनी व्हीकल है, अपनी गाड़ी है रखना चाहते हैं, क्या उनके लिए भी सरकार कुछ सोच रही है? क्योंकि अभी पंद्रह साल वाली जो पुरानी गाड़ी है वो स्क्रैप पॉलिसी के तहत आ जाएंगी।
नहीं, देखिए, कमर्शियल गाड़ियाँ तो हम लोग मैंने स्क्रैप करेंगे।
जी।
मान लीजिए बहुत सारी गाड़ियाँ जैसे मान एंटीक है या कोई अपने रखना चाहता है तो गाड़ी रख सकता है, लेकिन उसकी जो क्या है कि बिना फिटनेस का नहीं रख सकता, तो उसकी फिटनेस थोड़ी महंगी होगी।
एंटिक, हाँ। हम्म। हम्म। अभी पचास साल पूरे हुए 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 हैं परिवहन, उसको लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा कार्यक्रम भी किया था, नई बसें भी शुरू की थी। उन्होंने कहा था कि राजस्व विभाग, पर्यटन विभाग और परिवहन विभाग सड़कों के किनारे रोजगार की संभावनाएं तलाशें, चाहे ढाबे के रूप में, होटल के रूप में। क्या आपको लगता है इससे भी एक रोजगार को काफी बढ़ावा दिया जा सकता है?
देखिए, परिवहन विभाग में रोज़गार का बहुत हम लोग व्यवस्था कर रहे हैं। अभी हमने अभी हमने प्लान बनाए हैं कि एक हज़ार उत्तर प्रदेश की जो छोटे छोटे जो जगह हैं जहाँ हमारी बसें रुकती हैं, वहाँ हम जो है बस स्टॉपेज बनाएंगे और पीपीपी मॉडल पर, और वहाँ पे ए, ए, चाय की दुकान, मैंने जो वहाँ के हमारे पैसेंजरों को मैंने जो आवश्यक है, जैसे मान लीजिए कोई वेट वेट कर रहा है वहाँ पर बैठ के, तो उसके लिए एक चाय की दुकान हो, कुछ स्नैक्स मिले उसको, उसके लिए एक शौचालय हो वहाँ पे, मैंने वो वहाँ बैठेगा तो तो इस तरह से करके हम ये एक जगह पर पांच लोगों को रोजगार देने का बना बना रहे हैं।
हम्म। जगह। जी। ठीक है। हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म। आवश्यक आवश्यक चीज़ें। हम्म। जी। हम्म। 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 अच्छा, रोजगार देंगे।
तो एक हज़ार जगह पूरे प्रदेश में, और उसमें हमारे जो शहरें हों, जो बड़ी महानगरें हैं, वहाँ दो सौ स्टॉपेज, और जो हमारे ग्रामीण जिले हैं वहाँ पर सौ, मैंने इसे मैंने चिन्हित कर रहे हैं।
हम्म। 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 चिन्हित किया जा रहा है।
तो ऐसे जगहों पर मान लीजिए केवल ये एक हज़ार स्क्वायर फीट में बनेगा, वहाँ पर उसी के अंदर एक नए आजकल आधुनिक जो चीज़ें हैं उसके माध्यम से बनाए जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो आप ये समझिए एक जगह पर यदि मैं पाँच लोगों को रोजगार देता हूँ तो आप ये समझिए पचास हज़ार लोग को इससे हम रोजगार से जोड़ सकते हैं।
हम्म। सीधे तौर पर रोज।
फिर दूसरा जो हमारे जो डिपोज हैं, जो हम, हम आधुनिक जो बनाने जा रहे हैं, जो बस अड्डे की तरह, उसमें मॉल होंगे, उसमें सिनेमा हॉल होगा, उसमें होटल्स होंगे, मैंने जो एक व्यक्ति की जो भी आवश्यकताएं होंगी मैंने वो सब कुछ वहाँ पर अवेलेबल होगी।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। वहाँ पर मिलेगा। हम्म।
तो उसमें जो मैं मॉल खुलेगा तो उसमें लोग काम करेंगे, होटल्स खुलेंगे तो उसमें काम करेंगे।
हम्म।
तो मैंने जो भी मैंने एक व्यक्ति के जो आवश्यकता है, अच्छे लाउंज हो, महिलाओं के लिए अलग बैठने की व्यवस्था हो, तो इस तरह की हम लोग उसका एक डिजाइन किए हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अभी तेईस और दो पच्चीस तो हम शुरू प्रारंभ कर दिए हैं।
हम्म।
आपको मैंने इसको अब दिखने लगेगा पूरे प्रदेश में करेंगे, तो लाखों लोगों को हम लोगों को रोजगार देने का भी एक योजना है।
क्या मकसद यही है कि यात्रा सुखद हो, लोगों को सारी सुविधाएं पहुंचे, अपने गंतव्य अपने जगह तक आसानी से वो पहुंच सके?
हाँ, ये, ये अभी देखिए जो हमने राजधानी सेवा शुरू की है वो उसमें हमने केवल स्टॉपेज एक दिया।
जी। अच्छा।
और मैं कि भाई सुबह में पाँच बजे से प्रारंभ होगी, ग्यारह बजे तक वो लखनऊ आ जाए, दिन भर लखनऊ में लोग काम करें और शाम को जो है वो उसे वापस चले जाएं।
हम्म। लोग लोग काम करें, हाँ। हम्म।
इसी तरह हम दिल्ली राजधानी सेवा भी शुरू कर रहे हैं, जिसमें एक बस जो है दिल्ली की तरफ जाएगी हर जनपद से, और एक दिल्ली से उस जनपद की तरफ जाएगी, माने एक ही समय में दोनों तरफ से वो वो चलेगी।
हम्म। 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 दोनों तरफ जाएगी। हम्म।
तो ऐसे लोग अपना जाएं जिनको भाई वहाँ होटल की जरूरत ना पड़े, किसी के यहाँ रुकने की जरूरत ना पड़े, अपना काम किए चले आए।
हम्म। हम्म।
फिर एक मैं एक सेवा देने जा रहा हूँ दो शहरों को जोड़ने के लिए, ए, मैं, मैंने वो शटल सेवा होगी, मैंने जैसे सौ किलोमीटर सवा सौ किलोमीटर दो शहर हैं, जैसे लखनऊ अयोध्या है, अयोध्या गोरखपुर है, गोरखपुर बनारस है, बनारस से प्रयाग है, माने प्रयाग जो है चित्रकूट है, चित्रकूट झांसी है, ऐसे करके एक माने जो है दो शहरों को जोड़ने के लिए।
अच्छा। हम्म। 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 जी। हम्म। दो शहरों को जोड़ने की।
तो वो वो ये बस यहाँ से चलेगी और बीच में एक जगह रुकेगी, फिर वहाँ पहुँचेगी, माने समय का विशेष ध्यान रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें सभी आधुनिक जीपीएस लगा रहेगा, हमारे जो बहनें हैं, माताएं हैं, उनके लिए पैनिक बटन रहेगा।
जी। हम्म। अच्छा।
कोई ऐसी स्थिति से यदि उनको सामना करना पड़ेगा तो यदि वो पैनिक बटन को दबा दबाती हैं तो आठ मिनट के अंदर हमारा कोई अधिकारी या पुलिस का वो अधिकारी वहाँ पहुँच जाएगा, सुरक्षा के दृष्टि से।
हम्म। ठीक है। पहुँच जाएगा। तो ये सुरक्षा के जी।
और हर उस पे, हर हाईवे पर, हर जो हमारे ये जो स्टेट हाईवे हो, चाहे नेशनल हाईवे हो, चाहे हमारे एक्सप्रेस वे हो, वहाँ पर हम लोग ढाबा बना रहे हैं।
हम्म।
जो वहाँ पर हर तरह के एक मन, हम लोग एक मानक बनाए हैं कि आपको भाई इस इस स्टैंडर्ड का शौचालय होना चाहिए, महिलाओं के लिए अलग होना चाहिए, उनके लिए लाउंज अलग होना चाहिए, रेस्टोरेंट अच्छी होनी चाहिए, ये सब कुछ रहेगा तो हमारी बसें वहाँ पर खड़ी होंगी।
ठीक है। हम्म। हम्म।
तो इस तरह के भी हमने अब हम लोग शुरुआत किए हैं, उसका भी एक अच्छा मैंने रिजल्ट मिल रहा है।
हम्म।
तीसरा एक हम लोग ऐप लॉन्च किए हैं कि गाड़ी में बैठे बैठे आप जो है उस अपने जो हमारा प्लाजा है उस पर आप ऑर्डर कर सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं।
जी। हम्म। अच्छा, बैठे-बैठे ऑर्डर कर सकते हैं आप।
तो आप जब वहाँ बस खड़ी होगी उसके पहले आपका आपका ऑर्डर तैयार रहेगा और तुरंत आपको जो है सर्व हो जाएगा।
हम्म। आपका ऑर्डर तैयार होगा। हम्म। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई है उसमें भी इस पर फोकस किया गया है कि शिक्षा सिर्फ नौकरी के लिए ना हो, राष्ट्र को समझने के लिए हो, देश का सम्मान करने के लिए हो। क्या आपको लगता है युवाओं के सामने ऐसे कंटेंट, ऐसे, ऐसा विषय ले जाने की जरूरत है कि वो राष्ट्र प्रथम की भावना के साथ आगे बढ़े?
नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत ये विषय ले जाने की आवश्यकता है और इसके बिना हमारी देश की एकता और अखंडता कायम नहीं रह सकती, जब तक कि हम ये इस चीज़ के लिए हम सामने नहीं लाए।
बिल्कुल। एक और सवाल आपसे है, क्योंकि ये पिछला साल जो रहा है मदरसों को लेकर काफ़ी चर्चा रही है।
जी।
अल्पसंख्यक समुदाय से जुड़े जो, अ, मदरसे संचालित हैं उनको लेकर क्या आपको लगता है कि उनकी भी तस्वीर बदली है पिछले एक साल में, शिक्षा के क्षेत्र में, आधुनिकीकरण के क्षेत्र में?
देखो, इसमें केवल सोच का फ़र्क है।
हम्म।
हमारी सरकार ये चाहती है कि सबका विकास होना चाहिए, सबको साथ लेके हम चल रहे हैं।
हम्म।
विश्वास भले ही हमें किसी का ना मिले, लेकिन हम सहयोग सबका करना चाहते हैं।
जी। सहयोग। हम्म।
उसी के आधार पर हम चाहते हैं कि मुस्लिम बच्चे जिनकी अपनी प्रतिभा है, वो केवल मुल्ला और मौलवी तक सीमित ना रहें, वो भी हमारे बच्चों की तरह से ही डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, वकील बने, शिक्षक बने, इस आईएएस बने, पीसीएस बने, वो भी उन बनना चाहिए।
हम्म। सीमित ना रहे। बिल्कुल। हम्म।
तो हम चाहते हैं कि हमारे विद्यालयों की तरह उनका भी संचालन हो और इसीलिए ये सारा हमने शुरू किया है।
जी।
लेकिन जो विरोधी पक्ष है वो इसको दूसरी तरीके से ले रहा है, वो उसकी अपनी इतनी छोटी सोच है, उस पर हम नहीं जाना चाहते।
हम्म। सर जी। Dayashankar जी, जब हम परिवहन पर बात कर रहे होते हैं तो जो उत्तर प्रदेश के गांव हैं, अभी भी बहुत से गांवों से जो हैं वो सीधे तौर से वहाँ पर परिवहन की सुविधा नहीं है। क्या आने वाले दिनों में ये उम्मीद की जा सकती है कि जो बड़े गांव हैं, जिनको राजस्व गांव हम कह सकते हैं, ग्राम पंचायत जो बड़ी हैं, वहाँ पर वहाँ की सुविधा वो अपने ज़िले मुख्यालय से जुड़ सके या लखनऊ आना चाहे तो सीधे आ सके?
देखिए, उत्तर प्रदेश में उनसठ हज़ार राजस्व ग्राम है और ऐसे कुल मिलाकर के छोटे बड़े गांव मिला करके करीब एक लाख गांव गांव है, जिसमें हम अट्ठासी हज़ार गांव तक पहुंच चुके हैं।
हम्म। एक लाख की संख्या है उनकी। जी। जी।
हमारी परिवहन निगम की सेवाएं केवल बारह हज़ार दो सौ गांव ऐसे बचे हैं जहां पर हमारी ग्रामीण क्षेत्रों में सेवाएं नहीं है।
जी। हम्म।
उसके लिए भी हम लोग अभी तैयारी किए हुए हैं और पाँच हज़ार गाँवों को भी हम लोग लेने जा रहे हैं जहाँ पर हमारी बसें टर्न कर सकती हैं।
हम्म। एक और आखिरी सवाल, समय की बेहद कमी है, फिटनेस को लेकर, वो चाहे बसों की फिटनेस की हम बात करें या ड्राइवर कंडक्टर की फिटनेस की बात करें, इसको लेकर भी क्या आपको लगता है और बेहतर प्रयास करने की जरूरत है?
बहुत ज़रूरी है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने हम लोग को निर्देशित किया है कि स्वास्थ्य विभाग से अपने को एमओई करके अपने उनसे मिल करके आप लोग सभी कंडक्टर को और ड्राइवर को और सभी जो हम माने उसके कर्मचारी हैं हमारे परिवहन निगम के, उनके समय के साथ साथ उनका जो है चेकअप होना चाहिए, क्योंकि इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक ड्राइवर और कंडक्टर पर हमारे कितने लोगों का और ज़िंदगियाँ टिकी हुई हैं।
बिल्कुल, कितने लोग जीवन निर् हम्म, टिकी होती।
तो हम लोग स्वास्थ्य विभाग से वो करके आने वाले दिनों में हम लोग रेगुलर चेकअप अपने, अभी केवल हम लोग आँख की चेकअप करते थे, हम लोग आई चेकअप जो है लगाते थे और उनको पहले छः, हर छः महीने पर कि इनके बने उससे कोई दिक्कत तो नहीं है।
जी। हम्म। जी।
देखिए, अब हम लोग हर तरह की अब जो है चेकअप उस मैंने उनको फिटनेस का वो करेंगे, वो जो स्वस्थ व्यक्ति गाड़ी चलाए, क्योंकि उनके साथ जो है बहुत से लोगों की ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई।
बिल्कुल। एक आखिरी सवाल मैम आपसे कि कितना बड़ा बदलाव उम्मीद करती हैं माध्यमिक शिक्षा की हम बात करें, क्योंकि माध्यमिक शिक्षा के आप मंत्री हैं, आने वाले दिनों में खासतौर से बेटियों के भविष्य की बात करें, उनके स्किल्ड की बात करें, उनको किस तरीके से हुनरमंद कुशल बनाया जा सकता है शिक्षा के माध्यम से?
माध्यमिक शिक्षा विभाग विश्व का सबसे बड़ा विभाग है
हम्म। जी।
और इसमें हमारी सरकार इतनी संवेदनशील है कि लोग कल्पना भी नहीं कर सकते।
हम्म।
जिस बच्ची ने माँ के गर्भ से जन्म भी नहीं लिया है, तभी से चिंता है हमारी सरकार को कि माँ के गर्भ में भी वो बच्ची सुरक्षित रहे और जन्म लेने के बाद उसकी सारी व्यवस्थाएं सरकार करती है।
जी।
जैसे ही जन्म होता है, पंद्रह साल की एज तक उसके लिए आर्थिक रूप से सहयोग दिया जाता है, पढ़ाई की पूरी व्यवस्था की जाती है और जब वो बड़ी हो जाती है तो शादी की भी उसकी पूरी व्यवस्था सामूहिक मुख्यमंत्री वैवाहिक योजना के अंतर्गत की जाती है।
हम्म।
जहाँ तक सुरक्षा की बात है कि आज हमारी बेटियां चाहे आधी रात घर से निकल के अपने घर जा सकती हैं, विद्यालय से कहीं जा सकती हैं, मार्केट से कहीं जा सकती हैं, उनकी तरफ हिम्मत नहीं है कोई आंख भी उठा ले।
तो ये सारी सुरक्षा व्यवस्था हमारे सरकार की तरफ से की जा रही है बच्चियों के लिए।
बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा बेहद ज़रूरी है और इसीलिए सरकार लगातार इन तीनों चीज़ों पर फोकस कर रही है। ये जो एक साल, इस एक साल के पीछे पाँच साल और जुड़े हैं, तो ये कहा जा सकता है कि छः साल की जो सरकार है ये वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की तरफ तेजी से बढ़े और इसीलिए तैंतीस लाख करोड़ का निवेश होता है, सात लाख करोड़ का बजट पेश किया जाता है। यानी कि आने वाले दिनों में जो उत्तर प्रदेश की तस्वीर है वो ज़रूर बदलेगी और ख़ासतौर से युवाओं की बात करें तो उनके लिए रोजगार की ढेर सारी संभावनाएं उभर कर ज़रूर आएंगी। मैम आपने सर आपने समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।